नमस्कार दोस्तों स्वागात यापका अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज का यह वीडियो बेल्ट्रोन पास 7,311 अभियरतियों के ज्वाइनिंग से संबंदित है आप सब जानते हैं कि हम लोग 2019 से बेल्ट्रोन से CBT और टाइपिंग पास करके ज्वाइनिंग का इंतजार ही कर रहे हैं कुछ महीने बेल्ट्रोन ने ERP Software Operation के नाम पर देर किया तो कुछ महीने करोना के चलते देर हुआ और अब कुछ महीनों से LRC 534 बाहली के नाटक चल रहा था अब सवाल उठता है कि हम 7,311 केंडिडेट्स का अंतीम पैनल लिष्ट तक ज्वाइनिंग मैं सुन लीजिए के कॉल रिकोर्डिंग पर जाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेश्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को बिना स्कीप किये हुए लाट्स तक जरूर देखें कि रिकोर्डिंग सुनने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि आखिर मैंने कॉल क्यों किया था और मुझे जो जवाब मिला उसका मतलब क्या बनता है क्योंकि अधिकारी इंडिरेक्टली बहुत कुछ कह जाते हैं जिसका मतलब समझना पड़ता है तो चलते हैं रिकोर्डिंग और प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आपका सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाएगा लेकिन आपके भाई का कुछ भाला हो जाएगा तो यह चलते हैं रिकोर्डिंग पर हलो है जी नमस्कार सर मेरा नाम नमीन कुमार हुआ सर यह बेल्टोन का ज जब एक वाई सी हुआ ऑनलाइन तो उस टाइम पर मैंने अपना यह वाला सफिकेट जो था वह अपलोड सब्सक्राइब कर दिया था तो सर जानना यह था कि मेरा जब मेरिट लिस्ट जैसे जो बना है पैनल तो मेरा सेलेक्शन सराइज जिनर के टेगरी होगा या फिर डाल सर से हम सर तो कुछ लोगों का हो भी गया सर लेकिन मेरा लगबग 6,000 सम्थिंग के आसपास मेरा डिश्टन नमर है सर तो नहीं सर बात यह था सर कि चुकि दो साल सर हो गये तो कुछ बताते सर कितना दिन और लग सकता है पूरे हम लोग को होने में सर जोइनिंग तो सर सर दो हजार तीन हजार पर लोग हम लोग से आठ घंटा वही काम करा रहे हैं और इतना सर पैसा में सर क्या होने वाला है तो अब है कि कई सर रिक्वेजिशन आएगा तभी नापका होगा अच्छा सर एक और बात सर अभी बिहार सरकार यह जो चठा वेतना जो यह क्या बोल कर्वाल और फिर से ग्वेजिशन आएगा तब होगा अच्छा फिरसे जील आपना अफमेशन शैल डिषी तब होगा कि तरुम सम्संदम किट ना दिन लागी दोच सालतो हुए गिया और कितना इंब कर सकते हैं सर चुक knapp करना पड़ेगा अच्छा मतलब कि हम लोग जो साथ लिया 311 के लगभग 6-7 महिना में सबका हो सकता है नहीं नहीं होगा लेकिन इसलिए नहीं होगा कि जैसे जैसे रिक्विजीशन आएगा वैसे वैसे होगा ना भाई जी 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 तो रिक्विजीशन मालों बिभाद मांगे जा ही नहीं तो कहते समिट कर दिया जाए कि सब्सक्रा हो जाएगा वह तो बात है सर आखिर पोस्ट खाली है तभी तो बिहार सरकार ने कहा कि फिर से 8000 कुछ जो पन्चायत राज है उसमें एक करफलेक्स होंगे तो अब तो सरी जीला को एक्टिव होना पड़ेगा ना सभ सब्सक्राइब झाले आज़ें और सद्विव वाली जैवे हैं और X2 म 12 से बोले आपको मेरा शेयता चीजर संफिन भखशर से हैं सटो मेरा पियूद रख्या अब तक घूसकता है तो आपने रिकॉर्डिंग सुन लिया है मैं आपको बता दू कि मैंने कॉल में अपना नाम गलत बताया है सेफटी के लिए लेकिन यहां पर मैं एक बात किलियर कर दूँ आपने रिकॉर्डिंग में जो छे महिने में जो आनिंग का बात सुना वो मेरे लिए था यानि कि EWS के लिए था बाकी जब मैंने साथ या 311 अभियर्थियों के जो आनिंग के बारे में पूछा तो मुझे कोई सटिक जवाब नहीं मिला अधिकारियों दवारा बस यही कहा जा रहा है कि अगर रिक्विजिशन आएगा तो जो आनिंग होगा दोस्तों आपको मालूम है कि परतेक पंचायत में एक-एक कारपालकों की नई भेकैंसी करनी है इस पर भी अधिकारी ने जवाब यही दिया कि रिक्विजिशन आएगा तभी न हम जो आनिंग देंगे मेरा आप सभी साथ 1311 बेल्टरोन अभियर्थियों से निवेदन है कि आप अपने अपने जिले में अधिकारी या संबंधित विभाग में जाकर इस नए पंचायती राज में बहाली को लेकर बेल्टरोन में रिक्विजिशन भिजवाए तब जाकर कहीं आपका ज्वाइनि चुनाव होने वाला है इसको लेकर सारे बिभाग अब जनवरी या फर्वरी तक ब्यास तो रहेंगे ही उपर से अब हम लोग का सारा परतेभार विचालू होने वाला है तो छुटिया ही छुटिया है तो दोस्तों जानि लेना है तो आपको पसीना बहाना होगा अपने अपने और अपने परिवार का ख्याल रखें धन्यवाद